So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे jp power के बारे में। सो गाइस, jp power में अगर देखा जाए तो मॉर्निंग में स्टॉक ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा नीचे चले गया था, बट जो सडनली स्टॉक में हाई वॉल्यूम के साथ जो बाइंग आई है उसने सबको हिला के रख दिया, क्योंकि jp power बिल्कुल ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आया है मॉर्निंग में। और गाइस वही अगर देखा जाए तो अब भी उसने काफ़ी तगड़े स्टॉक ने रिटर्न दिए हैं, काफ़ी तगड़ा कमबैक किया है। तो गाइस क्या jp power बिल्कुल आग लगाने वाला है? सो गाइस यहाँ पर वही हम बात करेंगे तो यहाँ पर टारगेट 10 गुना तक भी जा सकता है अगर इसके लेवल्स को आपने समझने की कोशिश की तो। तो गाइस jp power को लेकर काफ़ी कुछ बातें होंगी आज इस वीडियो में। और गाइस गलती मत करना बेचने की, यहाँ पर स्टॉक फॉर्म में चल रहा है तो बिल्कुल उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। तो चलते हैं jp power के उतर ऊपर, और उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो आ गए हैं हम jp power के ऊपर। jp power का पूरा नाम jaiprakash power ventures limited है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो स्टॉक सात रुपये पैंसठ पैसे पे ट्रेड कर रहा है। तीस पैसे तक की बढ़त आज हमें इस शेयर में देखने को मिली है। 4.08% के हिसाब से स्टॉक में ऊपर की ओर का मोमेंटम नज़र आया है। और गाइस बिल्कुल तेज़ी का माहौल बना हुआ है इस शेयर में। वही अगर आप देखोगे तो आज हुआ क्या, ऑलमोस्ट लो लगा दिया था स्टॉक ने सात रुपये जीरो पाँच पैसे तक का, और जो हाई फिर इसने लगाया है सात रुपये सत्तर पैसे तक का हाई भी लगा दिया। फिर सडनली स्टॉक नॉर्मल यहाँ पर ओपन हुआ था सात रुपये चालीस पैसे पे। सो गाइस नॉर्मल अब ट्रेड कर रहा है, बट गाइस यहाँ पर स्टॉक में जो मोमेंटम मॉर्निंग में देखने को मिला है काफ़ी तगड़ा था। मार्केट कैप तो आपको पता ही है 5.24 थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप वाला स्टॉक है, यानी काफ़ी दमदार है। अब बात करते हैं गाइस इसके चार्ट की। चार्ट को अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो बिल्कुल स्टॉक में जो मोमेंटम्स आने वाले हैं वो और भी तगड़े आने वाले हैं। स्टॉक लगभग आठ रुपये पचास पैसे तक शॉर्ट टर्म बेसिस पे आने वाले मंडे तक तो जाने ही वाला है। और वही अगर आप देखोगे गाइस तो यहाँ पर स्टॉक ने रेजिस्टेंस सपोर्ट कई सारे लेता हुआ नज़र आया है। तो स्टॉक ने कई बार सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पर शो किए हैं, जैसे आप देख सकते हो कई बार अपसाइड डाउन मोमेंटम इस शेयर में हमें देखने को मिले हैं और उसी की बदौलत स्टॉक यहाँ पर बिल्कुल सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की ओर जा सकता है।
सो गाइस यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हो एक फॉलिंग वेज पैटर्न स्टॉक में बन रहा है और जैसे ही हमें यहाँ पर इस लेवल पे ब्रेकआउट मिलता है तो बिल्कुल हमें बाइंग की ओर जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ से जो मोमेंटम आएंगे तगड़े आने वाले हैं। आठ रुपये पचास पैसे तक का लेवल यहाँ पर अचीव होने वाला है यहाँ पर jp power में। तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो, jp power तगड़े रिटर्न दे सकता है। तो गाइस यही अगर देखा जाए एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे इसके लेवल, तो काफ़ी टाइम पहले भी मैंने बताया था छः रुपये पचपन पैसे पे हमने बोला था बाइंग करने के लिए, और मैंने जो रिस्की जो इन्वेस्टर जो ट्रेडर थे उन्हें भी बोला था छः रुपये तक बाय करने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो बार स्टॉक को यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मिला था, एक डबल बॉटम का पैटर्न था, डब्ल्यू पैटर्न का पैटर्न था, वही ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने रीटेस्ट करके वही जाने की प्लानिंग यहाँ पर चल रही है। और गाइस बिल्कुल यहाँ पर ये स्टॉक जाएगा ही जाएगा, डबल बॉटम एक बुलिश पैटर्न है। वही अगर बड़े टाइम फ्रेम पर देखो तो यहाँ पर cup and handle type pattern भी बना है, स्टॉक ऊपर भी गया है, रिटेस्ट भी कर रहा है और यहाँ से सीधा ऊपर की ओर जाएगा। तो गाइस यहाँ पर दस रुपये तक का टारगेट भी आप रख सकते हो, क्योंकि दस रुपये का टारगेट मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ से नीचे आया था तो बिल्कुल ये वहीं पे जाने की कोशिश इसकी रहने वाली है। वही अगर देखोगे as a long term basis पे टारगेट यहाँ पर पच्चीस रुपये पिचासी पैसे तक जा सकता है, क्योंकि जब ये नीचे आया था तो यही से ये बिल्कुल सस्टेन किया था, फिर नीचे की ओर आया था गाइस, और वहीं पे स्टॉक जाने की कोशिश करेगा। और गाइस यही नहीं, टारगेट यहाँ पर मल्टीपल हो सकते हैं, टारगेट यहाँ पर डबल हो सकते हैं आने वाले टाइम में। वही अब बड़े आगे और देखिए स्टॉक का जो हाई है ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे है, वो बिल्कुल अचीव होने वाला है। दो रुपये पिचासी पैसे का लो भी है। प्राइस परफॉर्मेंस की बात करें तो प्राइस परफॉर्मेंस यहाँ पर अभी का भले ही माइनस हो two point fifty three percent, but one month का पॉजिटिव है fourteen point zero seven percent, three months का नेगेटिव है fifteen point thirty eight percent, बाकी भी पॉजिटिव ही आपको नज़र आने वाला है। वही बात करें तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस आठ करोड़ से भी तगड़े शेयर्स यहाँ पर उठाए गए हैं। हाई वॉल्यूम्स के साथ आठ करोड़ तक की बाइंग आज हुई है, जो कि काफ़ी तगड़ी है। वही अगर देखा जाए तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव है, क्योंकि 71% लोग यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं, 29% लोग कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड करने के लिए। गाइस ऑलमोस्ट 100% लोग स्टॉक को लेकर पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। सो गाइस jp power बिल्कुल तगड़े रिटर्न देने वाला है आने वाले टाइम में भी। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.